आदाब, नमस्ते, गुड आफ्टरनून। आप सभी हमें देख पा रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10 पर और आप सभी के साथ हूं मैं कुसुम प्रसाद। हमारा ये सत्र उर्दू का है, उर्दू के तलबा तलबात के लिए है। तो आप सभी नाजरीन का बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन, आदाब। आज हम लेकर आए हैं मौजू Jalwa-e-Darbar-e-Delhi के बारे में और ये मौजू है आज का और कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए है ये। ये एक नज़्म है, लेखक हैं अकबर इलाहाबादी और इसे पढ़ाने के लिए हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं प्रोफेसर मोहम्मद मोइज़ुद्दीन सर, NCERT Delhi से हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार, अभिनंदन।
आदाब, बहुत बहुत बच्चों आपको भी आदाब है, आपका भी इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में।
जी सर आपका इस्तकबाल है, हम इस्तकबाल करते हैं और हम आगे बढ़ते हैं। इससे पहले कि आज का ये सत्र शुरू करें, हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम कौन-कौन से हैं। स्टूडेंट्स आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे वेरियस मीडियम्स के थ्रू। आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर पे जो है 8800440559 पर। आपके टेलीविज़न स्क्रीन्स पर ये दिखाई दे रहा है, इसे आप नोट कर सकते हैं और आप हमें अपने feedback भेज सकते हैं हमारे ईमेल चैनल पर भी, वो है dth.class10@ciet.nic.in पर भी।
उल्टा जा रहा है। अच्छा अच्छा।
इसके अलावा आप हमें अपने feedback YouTube channel पर भी भेज सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT official। तो हमें इंतज़ार रहेगा आपके फीडबैक्स का। तो अब हम शुरू करते हैं हमारा आज का सत्र और रुख करते हैं हमारे एक्सपर्ट, अम, अ, सर की तरफ। तो सर आ, बताइए कि आज का जो मौजू है Jalwa-e-Darbar-e-Delhi, इसमें क्या कुछ है और जैसा कि ये नज़्म है अकबर इलाहाबादी की, तो सर इसके बारे में बताइए। हम लेखक के बारे में जानना चाहते हैं कि अकबर इलाहाबादी कौन थे, उनके बारे में कुछ हमारे स्टूडेंट्स को बताइए सर।
अकबर इलाहाबादी एक बहुत मशहूर शायर गुज़रे हैं। इनका ज़माना 1846 से लेके और 1921 तक रहा है। तो ये अपने ज़माने के बहुत मुनफरिद शायर थे। इनकी पैदाइश 1846 में हुई। इनका पूरा नाम सैयद अकबर हुसैन रिजवी था। पैदाइश 1846 में ज़िला इलाहाबाद के तहसील बारा में हुई। पैदाइश के कुछ दिनों के बाद अपने ख़ानदान के साथ दाऊद नगर ज़िला गया बिहार चले गए। चूँकि इनके दादा और इनके वालिद मुलाजमत में थे तो उन्हीं के साथ ये वहाँ चले गए थे। फिर तालीम का सिलसिला भी इनका वहीं शुरू हुआ, यानी भाई गया में। और अपनी ये बहुत पढ़ने लिखने के बहुत शौकीन थे, हाफिज़ा इनका भला का थे, यानी बहुत अच्छी मेमोरी थी इनकी और बहुत ज़हीन भी थे। इन्होंने दीनी तालीम के साथ साथ अरबी, फ़ारसी और उर्दू भी बहुत जल्द सीख ली। चूँकि पढ़ने का शौक़ था इनको, इस वजह से इन्होंने उर्दू बहुत जल्द सीख ली।
इनकी वालिदा बहुत नेक और मजहबी ख़ातून थी। अकबर की तरबियत में उनका भी बहुत बड़ा हाथ है। अट्ठारह सौ पचपन में अपने ख़ानदान के साथ इलाहाबाद में मुस्तकिल सुकूनत अख्तियार कर ली, यानी वहाँ परमानेंट रिहाइश अख्तियार कर ली। जब फिर तबादला हुआ इनके दादा के, इनके वालिद साहब के इलाहाबाद हुआ, तो वहीं ये परमानेंट सेटल हो गए। इन्होंने कम उम्री में उर्दू की अहम दास्तानें जैसे अल्फ़ लैला है और किस्सा हातिम ताई वगैरह पढ़ ली थी और 10 साल की उम्र में जमुना मिशन स्कूल में ये दाखिल हुए। अट्ठारह सौ सत्तावन में ये सिलसिला ख़त्म हो गया। मुलाजमत का आगाज़ अर्ज़ी नवीसी से शुरू किया। उस ज़माने में कचहरियों के बाहर बहुत से लोग आते थे जो पढ़े लिखे नहीं होते थे, कोई ना कोई दरख्वास्त लिख लिखवानी है, कुछ करना है, तो ऐसे लोग वहाँ पर मौजूद होते थे। तो इस काम के लिए इनके बहुत इनको रख दिया गया ताकि इनकी माली हालत बेहतर हो जाए और इनको किसी न किसी तरह काम भी मिल जाए। अट्ठारह सौ उनसठ में इलाहाबाद के मजिस्ट्रेट आर डब्ल्यू आई बेंसन थे कि वहाँ इन्होंने अदालत में इनको नौकरी दिलवा दी और नौकरी न सिर्फ नौकरी दिलवाई बल्कि उन्होंने अपने मकान में जो उनका सरकारी मकान था उस मकान में एक कमरा इनको रिहाइश के लिए भी दे दिया और अपने खानसामा को भी यह इन्होंने हुक्म दे रखा था कि इनको कोई तकलीफ़ ना होने पर इनका ख़ास तौर पर ख़्याल रखा जाए। तो इस वजह से चूँकि ये बहुत ज़हीन भी थे, बहुत सीधे भी थे और बहुत बासलाहियत आदमी थे, तो लिहाजा उनकी बड़ी कदर होती थी। अदालत में सेशन जज ने इनकी जो है मजिस्ट्रेट ने इनकी बहुत इज़्ज़त अफजाई की। सत्रह साल की उम्र में इनकी शादी हो जाती है। फिर उसके बाद इनकी दूसरी शादी अठारह सौ छिहत्तर में होती है और अठारह सौ छियासठ में वकालत का इम्तिहान पास करके बाकायदा वकालत शुरू कर दी। और हालांकि वकालत से इनको दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन चूँकि काम इनको चाहिए था, कुछ इनके ये है कि भाई पैसों की ज़रूरत थी, तो वो भी तो इन्होंने बाकायदा वकालत शुरू कर दी। कुछ दिनों तहसीलदार भी रहे, लेकिन इस पेशे से भी ये खुश नहीं थे और बहुत जल्द छोड़ दिया। अठारह सौ तिहत्तर में हाई कोर्ट की वकालत का इम्तिहान पास करके वकालत दोबारा शुरू की और फिर अठारह सौ छियासठ में अलीगढ़ तबादला हो गया। वहाँ सर सैयद अहमद ख़ां थे। जब उनको मालूम है कि यहाँ अकबर इलाहाबादी आए हैं तो उन्होंने उनसे मुलाकात करके इनको अलीगढ़ में जो है जब जज का ओहदा दिलवा दिया। इनको कोई खौफ और लालच नहीं था। यह मैं अपने मुकदमात का फ़ैसला ना तो किसी के दबाव में करते थे ना तो किसी लालच में करते थे। इनकी इंसाफ पसंदी का ये आलम था कि जो कुछ जैसा मुकदमा होता तो उससे जो बराह रास्त जो नतीजा निकलता था मुताले के बाद उसके हिसाब से वो फ़ैसला करते थे। अठारह सौ बयानवे में इनको सेशन जज बनाया गया और इस सिलसिले में वो जौनपुर, बहराइच, मैनपुरी, सहारनपुर वगैरह में रहे। अठारह सौ बानवे में अदालती खिदमात के सिले में इनको खान बहादुर का ख़िताब मिला। उस ज़माने में अंग्रेज़ों अंग्रेज़ हुकूमत का यह कायदा था, जो बासलाहियत लोग होते थे किसी न किसी मैदान में कोई कारहाए नुमाया यानी अच्छा काम करते हों तो उनको कोई ना कोई ख़िताब से नवाजा जाता था। जैसे सर सैयद को सर का ख़िताब मिला, अल्लामा इकबाल को सर का ख़िताब मिला। एक ख़िताब वहाँ शमसुल उलमा का भी था, जो अच्छे आलिम होते थे उनको शमसुल उलमा ख़िताब मिलता था, तो इनको खान बहादुर का ख़िताब मिला। हाई कोर्ट के जज का ओहदा इनको दिया गया था कि आप हाई कोर्ट के जज को आपको मुकर्रर किया जाता है, लेकिन उस वक्त तक इनकी सेहत ख़राब हो चुकी थी।
कम बीनाई भी इनकी कमज़ोर हो चुकी थी, यानी आँखें सही तरह से काम नहीं कर रही थी, एक आँख की रोशनी तकरीबन जा चुकी थी। तो इन्होंने इस सूरत हाल की वजह से एक तो अहदा कबूल नहीं किया हाई कोर्ट के जज का, दूसरे उन्नीस सौ तीन में इन्होंने कबल अज़ वक्त पेंशन ले ली, यानी वक्त से पहले अभी मुलाजमत इनकी ख़त्म नहीं हुई थी और उन्होंने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लिया। नौ सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस को इनका इंतकाल हुआ। इनके खानगी हालात से बहुत बददिल थे ये। इनके अंदरूनी खानगी हालात यानी घरेलू मामला जो है बहुत ज़्यादा इनके लिए रास नहीं आए, लेकिन बहरहाल नौ सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस को इनका इंतकाल हो गया। इनका कुल्लियात जो है चार जिल्दों पर मुश्तमिल है। कुल्लियात उसको कहते हैं जिसमें किसी शायर का पूरा कलाम एक साथ जो है यकजा कर दिया जाए, उसे कुल्लियात कहते हैं। तो इनके कुल्लियात में हम देखते हैं कि <clears throat> नज़में भी हैं और गज़लें भी हैं, दोनों का सरमाया है उसमें जो है। अकबर के फ़न के बारे में भी थोड़ी सी यहाँ गुफ्तगू कर ली जाए। इन्हें शायरी का शौक़ बचपन से था और दस साल की उम्र में इन्होंने इब्तिदा कर दी थी, शायरी करने लगे थे। और इनका तहकीकी सरमाया गज़ल और नज़्म दोनों में, इन्होंने इब्तिदा में गज़लें भी कही और बाद में नज़्म की तरफ राजी, लेकिन इनकी गज़लें उस क्लासिकी अंदाज़ की है, रवायत की। इनका ज़माना जो है अठारह सौ छियालीस से उन्नीस सौ इक्कीस का है, तो सियासी और माशी और समाजी एतबार से ज़माना बहुत उथल पुथल का रहा है। अठारह सौ छियालीस में पैदा हुई, यानी जब इन्होंने होश संभाला तो अठारह सौ सत्तावन का गदर, जिसको अंग्रेज़ गदर का नाम कहते देते हैं, म्यूटनी का नाम कहते हैं, लेकिन हम हिंदुस्तानी उसे हिंदुस्तान की पहली जंग आज़ादी का नाम देते हैं। तो उस अठारह सत्तावन की जो सूरत हाल थी, उसके बाद जो सूरत हाल पैदा हुई बहुत ही दिगरगुं थी। हर तरफ जो है अंग्रेज़ों की हुकूमत कायम हो गई थी, अंग्रेज़ों का कब्ज़ा होता जा रहा था, अपने असर व इक़्तिदार को बढ़ाते जा रहे थे और हिंदुस्तानियों की बेबसी और जुल्म सितम तो का से नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे थे। और ये दौर जो है ज़माना <clears throat> इकबाल दो तहज़ीबों के की कश्मकश का ज़माना, यानी एक तरफ ईस्टर्न कल्चर में लोग धीरे धीरे लापरवाह होते जा रहे तो वेस्टर्न कल्चर जो मगरबी तहज़ीब आ रही थी उसको अपनाते जा रहे थे, बगैर ये देखे कि मगरबी तहज़ीब की सारी चीज़ें हमारे हक़ में बेहतर नहीं हो सकती, अच्छी नहीं है। इसके बावजूद मगरिब से इतने ज़्यादा वो लोग देख हो गए थे मुतासिर, वो उसकी हर चीज़ को आँख बंद करके कबूल कर रहे थे। इनका नज़रिया ये था कि हमें जो है एक मोहतात तरीके से अपने आप को जो है तरीक़ा अपनाना है और मगरिब की सारी तहज़ीबें वो मगरबी तहज़ीब की सारी चीज़ें बुरी नहीं है, बल्कि जो चीज़ें अच्छी हैं उनको लिया जाए और जो हमारे काम की नहीं है उनको छोड़ दिया जाए। तो ये <clears throat> दो तहज़ीबों के टकराव का भी ज़माना है। इनको ज़माने में इस्लाही कोशिशें भी जारी थी, सर सैयद अहमद ख़ां की कोशिशें जारी थी, राजा राम मोहन राय की इस्लाही कोशिशें जारी थी। इसके अलावा जो है मदन मोहन मालवीय भी थे उस ज़माने में थे, उनको भी अपनी कोशिशें थी कि किसी तरह से समाज में एक रिफार्म पैदा किया जाए। इसके अलावा हाली अकबर और इकबाल भी इस सिलसिले में पीछे नहीं रहे। इन लोगों ने अपने अपने तरीके से मुआशरे की इस्लाह की कोशिश की है। अकबर ने एक नए तरीके से अपने फ़न को देखा और नया तरीका अपनाया। ये अपने इनकी जो शायरी है, हम ये कह सकते हैं कि ये अपने ये शायरी के पहले उसको शुरू करने वाले भी और ख़त्म करने वाले भी, यानी इनका अंदाज़ ना तो पहले उसके था किसी ने अपनाया था, ना तो इनके बाद उसकी कोई पैरवी कर सका, नकल कर सका। तो इसलिए अकबर इलाहाबादी एक ऐसे मुनफ़रिद शायर हैं जो बहुत दिनों तक उर्दू अदब में याद रखे जाएंगे। इन्होंने तंज़ और मज़ाह के ज़रिए यानी सटायर और ह्यूमर के ज़रिए जो है लोगों की इसलाह करने की कोशिश की। इनका तंज़ करने का मकसद ये नहीं था किसी को जो है बुरा भला कहना, बल्कि उसमें उसके पीछे जो पस मंज़र था उनकी नेक नीयती शामिल थी। उन्होंने उस तंज़ मज़ाह के ज़रिए समाजी और माशरती बुराइयों की तरफ लोगों की तवज्जो दिलाई और मगरिब की अंधी तकलीद यानी कोराना तकलीद या आग बंद करके उसको ना अपनाया जाए उसकी तरफ भी उन्होंने कोशिश की। और ये मगरबी तहज़ीब के मुखालिफ नहीं है बल्कि उसके नक्काद हैं। नक्काद का मतलब ये होता है जो उसको क्रिटिक है, यानी जहाँ जहाँ वो देखते हैं ये चीज़ हमारे लिए मुफीद नहीं हो सकती उसकी तरफ बराबर इशारा करते रहे हैं और कौम और माशरे की ये इसलाह चाहते थे। फ़रंगी हुकूमत और मगरबी तहज़ीब पर तंज़ मज़ाह के तीर से इन्होंने बहुत रुक रुक कर वार किया है। महज़ लुत्फ़ इंबिसात का ज़रिया नहीं है इनकी शायरी, बल्कि उसमें बहुत कुछ पोशीदा हमारे माशरती इसलाह की वो बहुत गुंजाइश है। बराह रास्त ये नहीं बल्कि बिलवास्ता तौर पर दिलचस्प और लतीफ़ अंदाज़ अख्तियार किया अपनी शायरी में और पढ़ने वाला उससे बहुत मुतासिर होता है, मज़े ले लेकर लुत्फ़ ले लेकर पढ़ता है। इनके यहाँ इनके कलाम में न तो किसी नगर नागवारी है, न किसी भद्देपन का एहसास होता है और न तो फ़हाशी यानी कोई नंगापन नहीं है, फक्कड़पन भी नहीं है। आमतौर पर लोग होते हैं फक्कड़पन से बात करते हैं तो वो चीज़ नहीं इनके यहाँ। और मामूली अल्फाज में बड़ी तख्लीकी शान पैदा की। मामूली मामूली लफ्ज़ों को जो आम तौर पे हमारे लिए अगर अलग से उन लफ्ज़ों को हम देखें तो उसमें कोई बात नहीं होती, लेकिन उन्होंने अपनी पूरी शायरी में उसको बहुत क्रिएटिव अंदाज से एक नया अंदाज़ दिया है, एक तख्लीकी सलाहियत उसको बख्शी है। जैसे उनकी शायरी हम देखें तो मिर्ज़ा साहब हैं, शेख हैं, बुद्धू है, जुम्मन है, कल्लू है वगैरह वगैरह, इस तरह के लफ्ज़ों को उनके यहाँ कुछ इस तरह के किरदार और इन किरदारों को ज़ाहिर बात है किसी एक ख़ास शख्स पे तो तंज़ नहीं किया है, चोट नहीं की है, बल्कि पूरी शायरी को उन्होंने पूरे समाज को और माशरे को उनके नज़र में था। मकसद ये था कि इसकी इसलाह होनी चाहिए। और अपनी शायरी में इन्होंने चूँकि अंग्रेज़ी अल्फाज से बहुत खूब फ़ायदा उठाया है, इसलिए कि जब जब इनको पढ़ने का मौका मिला और सेशन जज हुए तो इन्होंने अंग्रेज़ी भी उस पर सीखी और अच्छी खासी महारत पैदा हो गई थी अंग्रेज़ी में। तो उस ज़माने का जो माहौल था, चूँकि एक मगरबी तहज़ीब वेस्टर्न कल्चर आ रहा था हमारे यहाँ, उस वेस्टर्न कल्चर के मद्देनज़र इन्होंने अंग्रेज़ी सीख ली थी और उसको उस शायरी में भी इन्होंने इख्तियार किया है। तो अकबर इलाहाबादी को हम हमने बहुत पढ़ा भी होगा, पहले भी उनके बहुत से कलाम हमें याद होंगे, जैसे कि हंगामा है क्यों बरपा थोड़ी सी जो पी ली है, डाका तो नहीं डाला, चोरी तो नहीं की है, तो इस तरह की शायरी। या उनके यहाँ देखिए कि बहुत अच्छा है, हम देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो उनका एक कता है चार मिसरों का जो है, देखिए कि कहते हैं कि।
कल क्या बेपर्दा बेपर्दा कल जो आई नज़र चंद बीवियाँ, अकबर ज़मीन में गैरत कौमी से गड़ गया। पूछा जो मैंने आपसे पर्दा वो क्या हुआ, कहने लगे कि अक्ल पे मर्दों की पड़ गया। अब देखिए पर्दे का यहाँ खूबसूरत पर्दा तो एक जो है जो अब हम पर्दा करते हैं कोई चीज़ अपने आप को छुपाने के लिए, और अक्ल पे पर्दा पड़ना मुहावरे का कितनी खूबसूरती से इस्तेमाल किया है। इसी तरह उनके यहाँ देखिए खुदा के फ़ज़ल से मियाँ बीवी दोनों मुहज़्ज़ब हैं, हिजाब उनको नहीं आता, उन्हें गुस्सा नहीं आता। तो इस तरह की शायरी आप उनके यहाँ देखते रहिए, पढ़िए तो बड़ा लुत्फ़ आता है। हुए इस कदर मुहज़्ज़ब कभी घर का मुँह न देखा, कटी उम्र होटलों में मरे अस्पताल जाकर। या उनका और एक शेर है कि कौम के गम में डिनर खाते हैं हुक्काम के साथ। हुक्काम हाकिम की जमा है जो हुकूमत करने वाला है। कौम के गम में डिनर खाते हैं हुक्काम के साथ, रंज लीडर को बहुत है मगर आराम के साथ।
जी।
तो इस तरह की आप उनको शायरी पढ़िए तो बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी नज़र आएंगी।
जी, बहुत मशहूर शायर हैं अकबर इलाहाबादी जी, हाँ, और काफ़ी कुछ आपने बताया।
तो जी बहुत मशहूर शायर हैं। और देखिए हमारी नौवीं जम दसवीं जमात की किताब में शामिल ये किताब भी आपके सामने नज़र आ रही है।
जी। हम्म।
अब आइए हम उनकी अब नज़्म के बारे में हमने पहले भी बात हो चुकी है और जो कुछ इसकी तारीफ़ की गई है नज़्म की वो हमारी किताब में मौजूद है। और पहले भी इसी Jalwa-e-Darbar-e-Delhi पर दो बार पहले भी गुफ्तगू हो चुकी है। वहाँ पर अगर आप देखना चाहें तो नज़्म के बारे में वजाहत की गई है। तो और नौवीं जमात की क्लास में भी नज़्म शामिल है, तो जो नौवीं क्लास का जो लेसन लेसन पढ़ाया गया उसमें भी नज़्म के बारे में काफ़ी तफसील से बताया गया है। तो यहाँ पर इस वक्त हम समझते हैं कि नज़्म को क्या है, इसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। अब हम सीधे आते हैं कि आज की जो नज़्म है उसके बारे में हम देखते हैं कि क्या है। <clears throat> अब देखिए कि सर में ये इसको हम देखते हैं तो ये अंदाज़ा होता है कि Jalwa-e-Darbar-e-Delhi इस नज़्म का नाम है और इसमें दो इज़ाफ़तें इस्तेमाल हुई हैं। इन इज़ाफ़तों को अगर हम इस्तेमाल ना करना चाहें तो हम इसको इस तरह पर भी पढ़ सकते हैं कि दिल्ली के दरबार का जलवा, दिल्ली के दरबार का जलवा।
दरबार का जलवा।
इस तरह हम कह सकते हैं कि ये हमारे <clears throat> इसमें आप देखिए कि इन्होंने काफ़िया बंदी किससे बहुत इस्तेमाल की लिखी इस्तेमाल किया है। मुख्तलिफ़ काफ़ियों को इन्होंने चार चार मिसरों में लेकर और उनको खूबसूरती के साथ इस्तेमाल किया है। और इस तरह ये नज़्म अगर हम देखें तो आप इस नज़्म को देखिए कि इसमें किस तरह खूबसूरती से इसको लिखा है और कितने इसमें बंद जो है वो अलग अलग बंद हैं। इसमें तकरीबन पंद्रह बंद शामिल किए गए हैं इस नज़्म में। हालांकि ये नज़्म बहुत और भी तवील है, लेकिन यहाँ सिर्फ आपके किताब में सिर्फ पंद्रह बंद शामिल किए गए हैं और वो बंद जो है चार चार मिसरों के अलग अलग और हर बंद के मिसरा के मिसरों के काफ़ी अलग अलग इस्तेमाल किए गए हैं। जैसे हम इस नज़्म को एक बार पढ़ते हैं और फिर देखते हैं कि आप उस पर गौर से सुनिए और उसका लुत्फ़ लीजिए। सर में शौक़ का सौदा देखा, दिल को दिल्ली को हमने भी जा देखा, जो कुछ देखा अच्छा देखा, क्या बतलाएं क्या क्या देखा। जमुना जी के पाट को देखा, अच्छे सुथरे घाट को देखा, सबसे ऊंचे लाट को देखा, हज़रत डी यू कन्नाट को देखा, पलटन और रसाले देखे, गोरे देखे काले देखे, संगीने और भाले देखे, बैंड बजाने वाले देखे, खेमों का एक दंगल देखा, इस जंगल में मंगल देखा, खेमों का एक जंगल देखा, इस जंगल में मंगल देखा, ब्रह्मा और वरंगल देखा, इज्जत ख्वाहों का दंगल देखा, सड़कें थीं हर कैंप से जारी, पानी था हर पंप से जारी, नूर की मौजें लंप से जारी, तेज़ी थी हर जंप से जारी, डाली में नारंगी देखी, महफिल में सारंगी देखी, बेरंगी बारंगी देखी, दहर की रंगारंगी देखी, अच्छे अच्छों को भटका देखा, भीड़ में खाते झटका देखा, मुंह को अगरचे लटका देखा, दिल दरबार से अटका देखा, हाथी देखे भारी भरकम, उनका चलना कम कम थम थम, जर्दी झूले नूर का आलम, मीलों तक वो चमचम चमचम, पुरथा पहलू ये मस्जिद जामे, रोशनियाँ थी हर सूला में, कोई नहीं था किसी का सामे, सबके सबके सब थे दीद के तामे। सुर्खी सड़क पे कुटती देखी, सांस भी भीड़ में घुटती देखी, आतिशबाजी छुटती देखी, लुत्फ़ की दौलत लुटती देखी, चौकी एक चौलखी देखी, खूब चक्खी पक्खी देखी, हर सू नेमत रखी देखी, शहद और दूध की मक्खी देखी, एक का हिस्सा मन्नो सलवा, एक का हिस्सा थोड़ा हलवा, एक का हिस्सा भीड़ और बलवा, मेरा हिस्सा दूर के जलवा। औज ब्रिटिश राज का देखा, परतो तख्तो ताज का देखा, रंग ज़माना आज का देखा, रुख करजन महराज का देखा, पहुँचे फात के साथ समंदर, तहत में उनके थे तहत में उनके बीसियों बंदर, हिकमत दानिश उनके अंदर, अपनी जगह हर एक सिकंदर, औजे वक्त बुलाकी उनका, औजे वक्त मुलाकी उनका, चरख हफ्त तबाकी उनका, महफिल उनकी साकी उनका, आंखें मेरी बाकी उनका। हम तो उनके खैर तलब हैं, हम क्या ऐसे ही सब के सब हैं, उनके राज के उम्दा ढब है, सब सामान ऐशो तरब हैं। यह नज़्म यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। नज़्म का एक अंदाज़ है, आपने देखा जो है, इसको आप फिर पढ़ सकते हैं अपनी किताब को देख देख कर कि इसमें जो ख़ास बात की गई है वो इसमें हर बंद में चार चार मिसरे शामिल हैं और हर बंद के काफ़ी अलग अलग हैं।
जी।
अगर आप इनको देखेंगे तो इसको इन बंद काफ़ियों को हम अलग अलग इस तरह अभी बता सकते हैं।
देखिए पहले पहले बंद के जो चार काफ़िए हैं, सौदा, जा, अच्छा और क्या, और इसमें रदीफ़ देखा इस्तेमाल हुई है। इसी तरह दूसरे बंद में आप देखें तो यहाँ पर जो काफ़िए इस्तेमाल हुई है, पाट, घाट, लाट, कर्नाट, और उसके अलावा इसके साथ रदीफ़ जो इस्तेमाल हुई को देखा। आप काफ़िया और रदीफ़ की तारीफ़ पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं, और गज़ल जब आपने पढ़ी होगी तो वहाँ इसका अच्छा कंसेप्ट आपको वाज़ेह हो गया होगा। यहाँ पर इसकी वजाहत की ज़रूरत महसूस नहीं होती। तो इस तरह आप देखिए कि यहाँ जो खूबसूरती इसके नज़्म में है वो उसके काफ़ियों में और उसकी रदीफ़ के इस्तेमाल में है। यानी एक ही लफ्ज़ को किस तरह बदल देते हैं, कहीं देखा वो कहते हैं, कहीं फिर दे देखे और कहीं देखी। आप ये किस तरह से ये लफ्ज़ जो है वर्ब बदल जाता है और उसके बदलने की क्या वजह होती है, उसके पहले जो हमारा सेंटेंस जो सियाक होता है यानी कंटेक्स्ट, उसके हिसाब से ये बदलता हुआ दिखाई देता है। इसी तरह चौथे बंद में आइए तो यहाँ पर जो है चार अलग अलग काफ़ी इस्तेमाल हुए, यानी जंगल, मंगल, वरंगल और दंगल। इसी तरह पाँचों में देखिए कंप, पंप, लंप और जंप, और ये चारों अल्फाज जो हैं अंग्रेज़ी के इस्तेमाल किए हैं, और हम जिन्होंने जो इस्तेमाल किया है वो कंप किया है, लेकिन हम इसको कैंप बोलते हैं। ज़रूरत शहरी के तहत अकबर इलाहाबादी ने या दूसरे शुअरा भी इस तरह करते हैं कि वो किसी न किसी एक हर्फ को बढ़ा देते हैं या गिरा देते हैं, कम कर देते हैं, ताकि उनके जो है वज़न कायम रहे। तो कैंप को कम कर दिया है और पंप को पंप रहने दिया है, और लंप लिए भी लैंप है, लैंप को लंप कर दिया है और जंप को जंप। तो इस तरह से जो है जंप और पंप की रियायत से कैंप को कंप और लैंप को लंप कर दिया है। और यहाँ इस बंद में जो रदीफ़ इस्तेमाल हुई वो से जारी। इसी तरह छठे बंद में आइए तो नारंगी, सारंगी, बारंगी और रंगा रंगी, ये तमाम अल्फाज हम आम तौर पर बोलते भी हैं और सुनते भी हैं, उनका इस्तेमाल भी करते हैं। इसके साथ जो रदीफ़ इस्तेमाल हुई है देखी। इस तरह आप देखिए कि वो पहले और दूसरे बंद में जो उन्होंने देखा रदीफ़ इस्तेमाल की थी, यहाँ पर जो है छठे बंद में उन्होंने रदीफ़ देखी इस्तेमाल की है। इसी तरह कुटती, घुटती और छुटती, लुटती, यहाँ भी देखी, यहाँ भी रदीफ़ देखी है। तो आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे उनको आप काफ़िया भी समझ में आता जाएगा और उसके जो है उसके साथ जो रदीफ़ इस्तेमाल हुई है वो भी देखते जाएंगे। ये नज़्म अकबर इलाहाबादी ने उस ज़माने में लिखी थी जब अठारह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड कर्जन यानी हिंदुस्तान में एक नए वाइसराय आए थे लॉर्ड कर्जन में, तो उन्होंने उन्नीस सौ तीन में एक बहुत बड़ा दरबार किया था। और उस दरबार करने का मकसद ये था, एक तो अपनी शोहरत के क्या को दिखाना था कि हम कितने पावरफुल हैं, हमारी हुकूमत हर जगह है। और ये जो है दरबार मुनक़िद हुआ था कश्मीरी गेट, जिसको आज हम बोलते हैं कश्मीरी गेट से लेकर कैंप विंग्स कैंप वे तक, किंग्स वे कैंप तक, किंग्स वे कैंप तक जो है दरबार लगा हुआ था। और वो वहाँ बहुत बड़ा जो है एक जलसा हुआ था। और उस जलसे में बड़ी उस ज़माने में ज़ाहिर बात है कि उन्नीस सौ तीन में आप अंदाज़ा कीजिए।
सवा सौ साल हो रहे हैं, एक सौ बीस साल हो गए आप कहिए, तो एक सौ बीस साल पहले ज़ाहिर सी बात है कि आज ऐसी कैफियत नहीं थी, बल्कि वहाँ तो बिल्कुल सन्नाटा रहा होगा, वीरानी रही होगी, एक तरह से जंगल रहा होगा। लेकिन वो जो दरबार किया वहाँ पे तो बिल्कुल उसको ऐसा लग रहा था जैसे यहाँ पे बहुत भारी, बहुत बड़ी बस्ती है और बहुत पहले से आबाद है। तो अल्लामा वो सही अकबर इलाहाबादी ने उसी मंज़र को बड़े पुरलुत्फ़ अंदाज में मंदिर पेश किया। इसको हम मंजरिया शायरी कहते हैं, यानी पूरा मंज़र जो उनको वहाँ नज़र आ रहा था किस किस तरह से, और वहाँ जो लोगों की कैफियत थी उसको भी उन्होंने बयान किया है। लोगों की कैफियत जैसी इज़्ज़त ख्वाहों का दंगल देखा, तो ऐसे मौके पर हर जगह चाहता है कि हाकिम तक हमारी रसाई हो, हमारी रसाई हो, हर शख्स यही चाहता है तो हमारी इज़्ज़त अफजाई ज़्यादा हो, हमें ज़्यादा पूछा जाए। तो हर आदमी इसकी कोशिश कर रहा था। गोया एक दंगल वहाँ मचा हुआ था कि आगे बढ़ने का और अपने जो लॉर्ड कर्जन थे उनसे मुलाकात करने का, ताकि उनकी इज़्ज़त अफजाई हो। इसी तरह इधर को आप पढ़ते जाइए और देखते जाइए। एक और भी बड़ा पुरलुत्फ़ इसमें है वो देखिए इसको देख कि अच्छे अच्छों को भटका देखा, किस तरह से भटकना, झटक झटकना और फिर जो है लटका, मुँह को मुँह लटकना, ये मुहावरा है। इसी तरह दिल दरबार से लटका, आपका दिल अटक गया तो ये भी एक मुहावरा है। लेकिन चारों मुहावरों को चार मिसरों में बड़ी खूबसूरती से अदा किया और उसमें एक कैफियत उस ज़माने की जो रही है उसको जो वहाँ पे दरबार के पास लोगों की थी उसको उस मंज़र को पेश किया है। अच्छे अच्छों को भटका देखा, भीड़ में खाते झटका देखा, मुंह को अगरचे लटका देखा, दिल दरबार से अटका देखा। कुछ भी हो जाए लेकिन हम तो रहेंगे वहीं पर, हमें कितनी भी तकलीफ़ पहुँचे, कुछ भी हमारी बेइज्जती हो, ज़िल्लत हमारे हो, लेकिन हम ऐसे मौक़ों पर अपने आप को नुमायाँ करने की कोशिश करेंगे।
जी।
इसी तरह देखिए कि हाथियों का वहाँ जिक्र किया गया है, हाथियों की खूब सजा रखा था तो वो चमचमा रही हैं, हाथी चलती है तो धीरे धीरे चलती है तो उसको भी एक उन्होंने भारी भरकम होती है। और वहाँ जो रोशनी का आलम था, पुर था पहलुए मस्जिद जामे, यानी जामा मस्जिद का जो पहलू था उसका वहीं करीब में है, तो उसका जो बहुत पुर था भरा हुआ था और रोशनियाँ थी हरसू लामे, और चारों तरफ जो है रोशनियों का ऐसा लग रहा था कि एक मीनार है, हर तरफ रोशनी ही रोशनी है। कोई नहीं था किसी का सामे, और कोई किसी को सुनने वाला नहीं था। सामे कहते हैं सुनने वाले को, इसकी जब जमा बनाते हैं तो सामीन होता है, तो वही कहते हैं कोई नहीं था किसी का सामे, यानी इस कदर भीड़ थी, बल इस तरफ इस तरफ वहाँ पे लोग जमा थे कि कोई किसी का पुरसान हाल नहीं था, ये कहने मतलब पूछने वाला नहीं था, कोई किसी को सुनता नहीं। सबके सब थे दीद के तामे, दीद माने देखना और तामे माने लालची, यानी सबकी ये ख्वाहिश थी कि हम उस मंदिर को देखते रहें या लॉर्ड कर्जन वहाँ पर तो उनको हम देखें जो उनसे मुलाकात हो।
हम्म।
तो ख्वाहिश ये थी लोगों की कि हम वहाँ दीद के लाल, लालची थे, यानी दीदार, दीदार के तलबगार थे।
जी सर।
तो इस तरह इस नज़्म को देखें तो बहुत सारी चीज़ें इसमें पढ़ेंगे, लेकिन इसमें जो सरगर्मी हो सकती है वो सरगर्मी हम देखिए कि एक तो मुख्तलिफ जहाँ कता जो दिए गए उनको अलग अलग करके भी हम देखें, हर बंद में चार नए काफ़िये उनकी शनाख्त भी आपको करनी है किस तरह करें और रदीफ़ पर गौर करना है। जैसे हमने बताया कि देखा भी इस्तेमाल हुई रदीफ़, देखे भी और देखी भी, तो ये किस पस मंज़र में रदीफ़ बदल जाती है इसको देखने की ज़रूरत है। अंग्रेज़ी अल्फाज और मुहावरे भी उन्होंने इस्तेमाल किए, तो अंग्रेज़ी लफ्ज़ जैसे हमने बताया कि कम कैंप है, लैंप है, जंप है, पंप है, इसी तरह डयूक है, कर्नाट है। उस ज़माने में लॉर्ड कहते हैं तो लॉर्ड को उन्होंने लाइट इस्तेमाल किया है। तो काफ़ी और रदीफ़ की शनाख्त भी आपको हो जाएगी और हर बंद के काफ़ी और रदीफ़ को अलग अलग आप लिख सकते हैं, कि उसको फ़हरिस्त बना सकते हैं। इससे आपको शनाख्त होने के साथ साथ आपको ज़ख़ीरे अल्फाज में भी इजाफ़ा होगा, आप उनको इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
जी सर, बिल्कुल सर, ये जो चैप्टर पढ़ेंगे बच्चे हमारे तलबा तो उनको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि आपने बहुत ही खूबसूरती के साथ इस चैप्टर को बताया, काफ़ी विस्तार से डिटेल में बताया अकबर इलाहाबादी का जो ये नज़्म थी Jalwa-e-Darbar-e-Delhi, और आपने अकर अकबर इलाहाबादी के बारे में भी बहुत कुछ हमें बताया हमारे स्टूडेंट्स का, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद सर, थैंक यू।
और जी जी बहुत अच्छे समझ लेंगे हम। और आपका भी शुक्रिया बच्चों, आपका भी शुक्रिया,
आप इस सत्र में आए जी और आपने इतनी बहुमूल्य जानकारी हमारे स्टूडेंट्स को दी इस नज़्म के बारे में, अकबर इलाहाबादी के बाद में बारे में, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, धन्यवाद।
शुक्रिया आपका भी।
तो आप सभी स्टूडेंट्स को हम कहना चाहेंगे कि आप कहीं मत जाइए, जुड़े रहिए ई विद्या चैनल से, क्योंकि अब से कुछ ही देरों में हम लेकर आएंगे क्लास नाइन्थ के लिए मैथमेटिक्स। तो आप कहीं मत जाइए, कनेक्टेड रहिए ई विद्या चैनल से। कौन होंगे इसके एक्सपर्ट और कौन प्रस्तुत करेंगे इसे जानने के लिए आप ज़रूर जुड़िए ई विद्या चैनल नंबर नौ से। तो हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार, टेक केयर।